नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे स्क्वायर रूट के बारे में कि किन्हीं भी तीन डिजिट या चार डिजिट का आपके पास कोई नंबर है, उनका स्क्वायर रूट निकालना है, किस तरह से आप निकाल सकते हैं। तो किन्हीं भी तीन और चार डिजिट की बात करेंगे इसके अंदर। तो उससे पहले हमें कुछ बेसिक इसके समझने पड़ेंगे। तो पहले तो हमें स्क्वायर्स पता होने चाहिए, जैसे कि एक का स्क्वायर जो है एक ही होता है, टू का स्क्वायर फोर होता है, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, इस तरह से ये स्क्वायर हमें पता होने चाहिए। दूसरा जो आंसर है, यानी कि जैसे एक का स्क्वायर जो है हमारे पास एक ही आया, इस तरह से यहाँ पे नाइन का स्क्वायर देखिए एटी वन आया, तो इनका जो लास्ट वाला डिजिट है यानी कि ये यूनिट डिजिट है, ये वन वन है, ये भी पता होना चाहिए कि किसका जो लास्ट डिजिट है कितना है। जैसे मान लीजिए आपके पास under root one two one हो, आपको under root one two one निकालना हो, तो इसका यूनिट डिजिट जो है सबसे लास्ट वाला डिजिट वन है, तो आपको आंसर में सीधा पता चल जाना चाहिए कि लास्ट वाला डिजिट अगर वन है तो या तो यहाँ आंसर के अंदर वन आएगा या फिर यहाँ पर नाइन आएगा, क्योंकि इसका जो हमारा स्क्वायर रूट है उसका लास्ट डिजिट ये वन है। तो वन कहाँ पर मिलता है हमें, या तो एक का स्क्वायर हो या नाइन का स्क्वायर हो, तो ये यहाँ से एक तो अंदाजा हमें लगता है इन चीजों का, तो स्क्वायर हमें पता होने चाहिए। इसी तरह से जैसे हम इसका एक कॉम्बिनेशन बना लेते हैं, जैसे एक और नौ का है, और सीधा सा कॉम्बिनेशन आप किस तरह से बना सकते हैं, जैसे एक है उसको दस में से माइनस कर दीजिए तो दूसरा जो होगा वो आपको नाइन पर मिलेगा, यही कॉम्बिनेशन। इसी तरह से टू का स्क्वायर फोर है और एट का स्क्वायर जो है सिक्सटी फोर है, तो यानी कि टू का आपको जो है एंड जो है, यानी कि अगर टू का स्क्वायर करते हैं, अगर यूनिट डिजिट आपको फोर मिलता है किसी भी स्क्वायर रूट के अंदर, तो या तो वहां टू आएगा या फिर वहां एट आएगा। यहाँ से यहाँ टू है तो यहाँ दस में से जब आप इसको माइनस करेंगे तो दूसरा कॉम्बिनेशन कहाँ पर मिलेगा, आठ पर, यानी कि दस में से माइनस कर देना है। जैसे वन को दस में से माइनस किया तो नौ पर मिला हमें, इसी तरह से दो को दस में से माइनस कर देंगे तो आठ पर मिलेगा। इसी तरह से जो ये हमारा थ्री का स्क्वायर है नाइन है और सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन है, ये जो चीज हमें मिली, यानी कि जहां पर लास्ट के अंदर हमारा नाइन आए तो वहां थ्री आएगा आंसर में या फिर सेवन आएगा, इस तरह से। इसी तरह से फोर का आप देख सकते हैं कि ये जो है हमारा या तो जो यहाँ पे सिक्स आए लास्ट में, या तो फोर आएगा वहां और या फिर सिक्स आएगा। फाइव का हमारा फाइव ही आएगा और जो जीरो है यानी कि टेन का स्क्वायर हंड्रेड है, वहां पर लास्ट में जीरो ही मिलेगा, यानी कि जहाँ लास्ट में फाइव है तो वहां पर आंसर के अंदर आपको फाइव ही मिलेगा लास्ट में, और जहाँ जीरो है वहां जीरो ही मिलेगा। तो इस तरह से हमें चीजें ये देखनी है। एक चीज इसके अंदर और हमें देखना है कि इसके अंदर कुछ नंबर हैं, जैसे two three seven eight, two three seven eight ये कोई भी यूनिट डिजिट में नहीं है, जैसे वन है, फोर है, थ्री नहीं है, फिर यहाँ पर जो है हमारा नाइन है, सिक्स है, यानी कि फाइव सिक्स है, सेवन नहीं है कहीं भी तो सेवन, इसी तरह से एट भी नहीं है यूनिट डिजिट कहीं पर तो एट, यानी कि इस तरह के नंबर अगर लास्ट में आए किसी भी, अगर आप स्क्वायर रूट इस तरह से ले रहे हैं कि इसके लास्ट में टू आ गया, थ्री आ गया, एक सौ तेईस आ गया, एक सौ सत्ताईस आ गया, एक सौ अट्ठाईस आ गया, इस तरह से मान लीजिए, तो वो जो है स्क्वायर रूट नहीं बनता, यानी कि एग्जैक्ट स्क्वायर नहीं आप उसको फाइंड आउट कर सकते। आप बोलेंगे कि एग्जैक्ट स्क्वायर आप इसका नहीं फाइंड आउट कर सकते, एग्जैक्ट स्क्वायर ये नहीं होते जिनके लास्ट में टू थ्री सेवन या फिर एट होता है। जैसे यहाँ पर वन था, ये तो एग्जैक्ट स्क्वायर है हमारा क्योंकि ग्यारह का है। इसी तरह से अगर यहाँ टू होता, थ्री होता, सेवन होता है, एट होता तो एग्जैक्ट स्क्वायर ये नहीं आता। तो ये चीज भी हमें ध्यान रखनी है। तो इतनी चीजें हमें पता चल जाती हैं तो हम आसानी से सोल्व कर सकते हैं। अगर ये चीजें ना भी पता हो फिर भी आप सोल्व कर सकते हैं, लेकिन जो है हमें ये चीजें पता होनी चाहिए क्योंकि बेसिक है हमारा। तो चलिए कुछ क्वेश्चन लेते हैं और उनको सोल्व करके देखते हैं। इनके स्क्वायर हमने यहाँ पर लिख लिए और इस तरह से कुछ क्वेश्चन ले लिए। हमारे पास जो ट्रिक है उसके अंदर हमें ये चीजें याद रखने की जरूरत नहीं है जो हमने अभी डिस्कस किया है। ये हम जब ट्रिक सेकंड डिस्कस करेंगे तब ये हमें याद रखनी है। तो इस ट्रिक के अंदर हमें करना क्या है, जैसे under root two two five है, under root five seven six है, इनके अंदर हमें करना क्या होता है। हमें क्या करना है, हमें पेयर बनाना होता है राइट से लेफ्ट की तरफ चलते हुए। जैसे टू टू फाइव है तो दो दो के पेयर बनेंगे, जैसे यहाँ टू फाइव का बनेगा और अकेला टू बच गया, यानी कि यहाँ दो पेयर बने। तो हम इस तरह से इसको लिख सकते हैं टू टू फाइव, इस तरह से लिख सकते हैं। और इस तरह से हम लाइनें लगा लेते हैं दो, इस तरह से, इस तरह से इसको लिख लेते हैं। ये भी हमने क्यों लगाई है ये भी अभी पता चल जाएगा आपको। तो हमें करना क्या है, जैसे टू है तो टू का हमें देखना है कि टू किसका स्क्वायर है। जैसे कि एक का स्क्वायर क्या होता है हमारे पास एक, दो का स्क्वायर कितना होता है चार, यानी कि ये तो इन दोनों के बीच में आता है। तो यहाँ पर जो छोटा स्क्वायर होता है वो हम देखते हैं, यानी कि एक का स्क्वायर है तो वन वन जा करेंगे हम, तो यहाँ पर हम वन लिख देंगे। और ध्यान रखना है जितना भी आप लिखेंगे इसको दो से मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे। जैसे यहाँ वन था तो इसको दो से मल्टीप्लाई किया, दो हमने यहाँ पर लिख दिया। अब वन वन जा वन होता है, यानी कि एक का स्क्वायर हमने यहाँ पर लिया, तो एक यहाँ पर जो हम लेंगे उसको मेंटली हम कैलकुलेट करेंगे कि वन वन जा वन, यहाँ पर वन आ गया, तो दो में से एक गया एक, वो एक हम यहाँ पर लिखेंगे यहाँ पर, यानी कि यहाँ ट्वेल्व आ गया। ध्यान दीजिए हमने किया क्या है, यहाँ टू था तो टू का स्क्वायर फोर आता है, तो इसलिए हम यहाँ पर टू का स्क्वायर तो ले नहीं सकते, तो वन का स्क्वायर लेंगे, यानी कि वन वन जा वन लेंगे, तो यहाँ पर वन लिखेंगे और यहाँ पर वन आ जाएगा। तो वन आ जाएगा, यानी कि टू में से वन को घटाएंगे, जो वन बचेगा रिमाइंडर वो यहाँ पर लिख लेंगे, यानी कि ये ट्वेल्व बन गया हो अब हमारा नंबर। और यहाँ पर हमें दुगना लिखना है। ये अभी आपको थोड़ा सा लेंथी लग रहा होगा, लेकिन जैसे आप करेंगे ये बहुत आसान आपको लगेगा, जैसे जैसे नेक्स्ट क्वेश्चन करते चलेंगे। तो यहाँ पर ट्वेल्व आ गया। अब हमें क्या करना है, ये जो हमने दुगना लिखा है इसका, तो इससे हम इसको डिवाइड करेंगे। अब ध्यान रखना है कभी भी कंप्लीट डिवाइड नहीं करना, जैसे ट्वेल्व है तो सिक्स से ट्वेल्व नहीं करना, इसे कम ही रखना है ताकि हमारा जो रिमाइंडर बचे और वो आगे चला जाए। अब टू सिक्स जा तो ट्वेल्व है, तो यहाँ पर हम टू फाइव जा करेंगे, टू फाइव जा फाइव आएगा यहाँ पर, टू फाइव जा टेन होता है, तो बारह ये है, बारह में से दस गया कितना बचता है दो, दो बचता है, तो ये कितना बन गया पच्चीस।
अब जब ये लास्ट वाली चीज बनती है, ये जैसे 25 है, तो हमें ये देखना है कि ये क्या इसका पूरा स्क्वायर है, यानी कि 5 का स्क्वायर क्या होता है, 25 ही होता है। तो यहाँ पर इसका मतलब जो 15 है, अब 5 का स्क्वायर ही हमें इसमें से माइनस करना है, जो ये डिजिट होता है इसका स्क्वायर ही हमें इसमें से माइनस करना होता है, यानी कि 25 माइनस 25 जीरो आ जाएगा, यानी कि 15 जो है इसका आंसर रहेगा। ये अभी आप थोड़ी सी कंफ्यूजन में होंगे, दोबारा से नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं 576। तो आपने पेयर बना लिए, दो का पेयर बना लिया और एक लाइन इस तरह से लगा ली, यानी कि राइट से दो हमने डिजिट लिए और एक बच गया, तो इस तरह से दो पेयर बन गए। तो हमने ये इस तरह से ये लाइनें लगा ली यहाँ पर। अब अब हमें क्या करना है, अब देखिए वन का स्क्वायर जो है वन होता है, टू का स्क्वायर फोर है, थ्री का स्क्वायर नाइन है, यानी कि यहाँ पर क्या आएगा, टू का स्क्वायर आएगा, यानी कि फोर आएगा। तो टू टू जा फोर, या यहाँ पर हम लेंगे टू ले लेंगे। अब यहाँ पर जैसे ही हम टू लेंगे, यहाँ पर हमें दुगना लेना है, टू टू जा फोर, यानी कि ये यहाँ पर आएगा इसका दुगना। अब टू टू जा फोर है तो फाइव फोर, फाइव में से फोर को घटा देंगे, फाइव में से फोर को जब घटाएंगे तो वो क्या आ जाएगा, वन, वन हमारा आ गया यहाँ, यानी कि ये बन गया सेवनटीन। सेवनटीन बनने के बाद आप चार से इसको डिवाइड करेंगे तो फोर फोर जा सिक्सटीन होता है, तो यहाँ फोर आ जाएगा, सिक्सटीन आ गया, यानी कि सेवनटीन में से सिक्सटीन गया, वन आ गया, तो वन ये आ गया, तो ये कितना बन गया सिक्सटीन। अब ये जो लास्ट वाला बना है, क्या वो चार का स्क्वायर है? फोर फोर जा सिक्सटीन ही होता है, यानी कि चार का स्क्वायर सिक्सटीन ही होता है, तो यानी कि सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन जीरो हो जाएगा, यानी कि ये आ गया इसका आंसर ट्वेंटी फोर आ गया। आसान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं वन थ्री सिक्स नाइन। तो यहाँ पर दो पेयर बन जाएंगे, राइट से दो डिजिट का और ये भी दो डिजिट का, यानी कि वन थ्री और सिक्स नाइन को हम यहाँ पर लिख लेंगे इस तरह से, ये हमने लिख लिया। अब उसके बाद जो है हमें क्या करना है, अब देखना है कि इसको इसमें से क्या माइनस हम कर सकते हैं कि इसका स्क्वायर इससे छोटा है। अब देखिए तीन का स्क्वायर नौ है और चार का स्क्वायर सिक्सटीन है, तो तीन का स्क्वायर जो है वही आएगा, यानी कि थ्री थ्री ज़ा नाइन आएगा, तो थ्री और यहाँ पर क्या आ जाएगा सिक्स, क्योंकि इसका डबल होता है यहाँ थ्री टू ज़ा सिक्स, और यहाँ पर थ्री का स्क्वायर लिया है यानी कि नाइन। थर्टीन में से अगर हम नाइन को घटाएंगे तो बचता है फोर, यानी कि फोर आ जाएगा यहाँ, ये क्या आ गया फोर्टी सिक्स आ गया। अब सिक्स को फोर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे तो ये सिक्स को जब फोर्टी सिक्स से डिवाइड करेंगे ये किस पे जाएगा सेवन पे, सिक्स सेवन जा फोर्टी टू होता है, फोर्टी टू यानी कि यहाँ पर क्या बच गया फोर, जब फोर्टी सिक्स में से फोर्टी टू को घटाया तो फोर्टी नाइन आ गया। अब ये जो लास्ट वाला फोर्टी नाइन है क्या सेवन का स्क्वायर है? बिल्कुल है, तो यानी कि ये बिल्कुल ठीक है, एग्जैक्ट स्क्वायर है हमारा, थर्टी सेवन आंसर आ जाता है इसका। इसका जो स्क्वायर रूट है वो हमारा रहेगा थर्टी सेवन, यानी कि थर्टी सेवन का स्क्वायर है। टू नाइन वन सिक्स, अब टू नाइन वन सिक्स हम इस तरह से लिख लेते हैं।
और इसको चलिए सोल्व करते हैं। अब 29, अब देखिए 5 का स्क्वायर 25 है, 6 का स्क्वायर 66 है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 5, यहाँ पर क्या आ जाएगा 10, और यहाँ से 29 में से 25 को माइनस कर देंगे जो इसका स्क्वायर है, तो वो कितना आ गया 4, तो 41 यहाँ पर आ गया। तो 10 फोर जा, 10 फोर जा ही आएगा, 10 फोर जा क्या आएगा 40, तो 41 में से 40 गया 1 बचा, यानी कि आ गया 16, ये चीज 16 आ गई। और 16 के 4 का स्क्वायर है, बिल्कुल है, तो यहाँ पर आ गया हमारा आंसर 54 आ गया। ये जो ट्रिक है एग्जैक्ट स्क्वायर के लिए ही आपके काम आएगी। जो एग्जैक्ट स्क्वायर होंगे जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आ जाते हैं तो आप फटाफट से निकाल सकते हैं, पता कर सकते हैं कि एग्जैक्ट स्क्वायर है या नहीं। अब 361 की बात करते हैं। आपने यहाँ पर 3 लिख दिया, यहाँ पर 61 लिख दिया, थोड़ा सा गैप देकर लाइनें लगा लिया कीजिए ताकि यहाँ पर आप जो भी नंबर लिखें तो आसानी से आप उसको समझ पाए। अब यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर आएगा 1, यहाँ पर क्या आएगा 2, यहाँ पर अब क्या आ जाएगा 1 1 जा 1, यानी कि यहाँ 2 आ गया, 26 आ गया। अब देखिए कभी भी हमें 10 से आगे नहीं जाना, जैसे यहाँ 2 है, 2 13 हमें पता है 26 होता है अगर 2 को 13 से मल्टीप्लाई करते हैं, लेकिन 10 से आगे नहीं जाना। तो यहाँ पर 10 से आगे आप नहीं जाएंगे, 2 9 जा पे जाएंगे, 2 9 जा कितना होगा 18, तो यहाँ पर 9 आ जाएगा और 26 यहाँ पर बचा बचा और 26 में से जब 18 को घटाएंगे आप तो यहाँ पर कितना आ जाएगा 8, यानी कि यहाँ पर 8 आ गया। ये क्या आ गया 81, 81 का जो यहाँ पर आपने 9 लिया, 9 का स्क्वायर क्या 81 होता है, बिल्कुल होता है, तो ये आ गया आंसर इसका 19। तो इस तरह से आप सोल्व करेंगे। लेकिन कई बार हमारे पास इस तरह का क्वेश्चन आ जाता है, इसलिए हमने अलग से लिखा है 324। तो इसके अंदर इसको ध्यान से समझिएगा, यहाँ पर ये ट्रिक जो है थोड़ा सा आपको एक स्टेप फालतू इसमें करना पड़ता है। तो इस तरह से हम इसको लिख लेते हैं। अब यहाँ पर हमें पता है क्या आएगा, 1 आएगा, यहाँ पे क्या आएगा 2 आएगा, और 3 में से 1 यानी कि 1 का स्क्वायर 1 जब माइनस करेंगे तो यहाँ पर 2 आ गया। अब यहाँ पे 22 आ गया। अब हम 10 से आगे तो नहीं जाएंगे, लेकिन अगर 2 9 जा करते हैं आप यहाँ पर तो 18 आ गया, यानी कि 22 में से 18 को घटाएंगे तो वो कितना है, तो यहाँ पर आ गया 4, यानी कि ये यहाँ 4 लिख देंगे तो 44 आ गया, 44 आ गया। जब आपने 9 पे गए तो 9 का स्क्वायर हमें पता है कितना होता है, वो होता है 81, ये हमें पता है। तो इसलिए यहाँ पर 4 आया, यानी कि 44 बना। जब यहाँ 4 लिख देंगे तो 44 तो उसका स्क्वायर नहीं, यानी कि निकलेगा नहीं इस तरह से। तो आप क्या करेंगे, 2 9 जा पे आपने इसको डिवाइड किया था, अब 2 8 जा पे करेंगे, 2 8 जा पर, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा 16, और 22 में से जब आप 16 को घटाएंगे तो वो क्या आ जाता है हमारा 6, तो 6 यहाँ पर लिखेंगे। और जब ये 64 बन जाता है तो क्या ये 8 का स्क्वायर है, तो बिल्कुल है, यानी कि यहाँ पर 18 आपका आंसर आ जाएगा। तो यानी कि कई बार इस तरह के क्वेश्चन आ जाते हैं जिसमें आपको एक स्टेप फालतू कर के देखना पड़ता है कि ये जो लास्ट वाली चीज है हमारा परफेक्ट स्क्वायर बनना चाहिए जिससे आप डिवाइड कर रहे हैं, तो तभी आपको पता चल जाएगा कि ये आंसर है या नहीं है। तो इस तरह से इस ट्रिक के थ्रू आप किन्हीं भी, हमने बात की 3 डिजिट की, 4 डिजिट की, इस तरह के कोई भी स्क्वायर रूट आप फाइंड आउट कर सकते हैं। इसी तरह से फाइव डिजिट, सिक्स डिजिट इस तरह से के भी आप स्क्वायर फाइंड आउट कर सकते हैं। बस आपको पेयर बनाने हैं और सोल्व इसको करना है। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।